जैन में 29 जैन सिफ्पू का कुश्चन, कुश्चन के रहा है तो value of the integral 1 to 2, t to the 4 plus 1 upon t to the 6 plus 1 dt, यह तो बहुत असान लाइक निस से बुखाऊंगा, इसे क्या करो, aq plus bq में break करते हैं, तो aq plus bq में इसा break करेंगे, तो यहां लेको क्या रही हैंगे, integral 1 to 2, aq plus bq क्या होता है, a plus b into a square plus b square minus a b, यही होता है, a square minus a b plus b square, यही बना कर, aq plus bq का form, इसको t square को और q कर लेके, वही aq plus bq का form, अब देखो, t square plus 1 उपर वाला हमें देख रहा है, तो हम ऐसे कर ले, t square plus 1 minus t square plus t square, यह हम कर ले ऐसे, ताकि कुछ cancel हो, तो ऐसे ही, इसको क्या करो, यहां से यहां, और इसको अलग, segregate कर लेते हैं, तो क्या करेंगे, integral 1 to 2, यह लिख लो, t to the 4, plus 1 minus t square, upon t square, plus 1, t to the 4, minus t square, plus 1, plus integral 1 से 2, इसको tt, ठीक, यह भी tt, पूरा, ओके, यहां कर लो, तो क्या बना से का, t square, upon, और इसको मिला करके है, तो क्या करें, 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 integral 1 से 2, dt, upon t square, plus 1, plus integral 1 से 2, t square, upon t to the 6, plus 1, dt, तो इसने थोड़ा सा आभी, एक और स्टेप जागा, यह तो फिलपल दिख रहे, tan inverse t, ठीक है, इसको, tan inverse, t लिखते हैं, तो substitute कर दिया, तो क्या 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 क्या, tan inverse, 2, minus or tan inverse महँचो की कि इतना होता है, by way 4, अब इसको solve करते हैं, आप देखो, tq को m सबोच कर दिया, तो 3, t square dt, is equal to dm हो गया, यहां से t square dt को substitute कर दो, तो integral क्या होज़ागा, dm upon, अब यह tq, m था, tq का whole square है, तो जो क्या बन जाएगा, m square plus 1, which is equal to tan inverse m, m के बाइज़े, substitute कर देते है, tan inverse tq, तो यह basically कितना था, tan inverse tq, और यह 3 नीचे आ जाएगा, ठीक है, अब इसको substitute कर देते हैं, तो plus, 1 by 3, अब tan inverse 2 डालोगे, तो क्या रहेगा, tan inverse 8 आ जाएगा, minus of, 1 by 3, और tan inverse 1 डालोगे tq का, 1 ही आधेगा, tan inverse 1 कितना था, 5 by 4, अब इसको simplify कर लेते हैं, तो कितना हुआ, tan inverse 2, plus tan inverse 8 by 3, ओके, यह minus 45, और यह, इसे minus 5 by 4 कॉमन लेते हैं, minus 5 by 4, तो कितना जाएगा, 4 by 3 आ जाएगा, तो कितना हुगे, minus 5 by 3, ठीक है, किसको finally minus 5 by 3 डिलती है, तो कौन सा option बनेगा आपका, option number 2 बनेगा, tan inverse 2, plus tan inverse 8 by, यह, sorry, हाँ, tan inverse 8 by 3, बिल्कुर ठीक है, minus 5 by 3, तो option number कौन सा बना, option number 2, इसका correct answer है, तो यह था बहुत असान procedure इसको solve करने का, ठीक है, basically हमें strike कैसे किया कि इसे further ऐसे solve करें, क्योंकि minus 3, plus 3 का देख रहे थे, और Q plus B क्यों ही बनाते, तो इसके हमने यह किया, और फिर उसके बाद एखा, कि option में tan inverse यूज कर रखा है, तो हमने सुचा, कि इसको इस तरफ भी मिल लागा, और इसको इस तरफ भी मिल लागा,